जय माँ Singh Vahini. Anshu the star channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको वहाँ ले जा रही हूँ जो कि एक बुंदेलखंड का सुप्रसिद्ध स्थान है। इसे टिकिटोरिया माता मंदिर के नाम से जाना जाता है। यह मंदिर का मुख्य द्वार है एवं इस द्वार से लगभग डेढ़ किलोमीटर दूर टिकिटोरिया माता मंदिर स्थित है। यहाँ पहुँचने के लिए इसकी हम बात करें तो यह स्थान सागर जिले के रहली से पाँच किलोमीटर दूर तेंदुखोड़ा जबलपुर मार्ग पर टिकिटोरिया पर्वत पर माँ सिंह वाहिनी का विशाल प्राचीन मंदिर स्थित है। देवी माता के इस मंदिर को मध्यप्रदेश में मिनी मैहर के रूप में जाना जाता है। चैत्र नवरात्रि के मौके पर श्रद्धालु यहाँ बहुत बड़ी संख्या में पहुँचते हैं। बात करें तो टिकिटोरिया के मुख्य मंदिर में अष्टभुजाधारी माँ सिंह वाहिनी की प्रतिमा स्थित है। यहाँ के प्रांगण में आपके लिए बिल्कुल भी कचरा दिखाई नहीं देगा एवं प्रत्येक दुकान गोबर से लिपि पुती हुई दिखाई देगी, जो कि एक बहुत ही सुंदरतम दृश्य है। बताया जाता है कि मंदिर का निर्माण तकरीबन 450 साल पहले हुआ था और पाषाण की देवी प्रतिमा की स्थापना की गई थी। प्राचीन पाषाण की प्रतिमा को किसी व्यक्ति ने विक्षिप्त कर दिया था। तब करीब 50 साल पहले पास ही के गांव इजरा बड़खेरा निवासी माता दीन अवध और द्रौपदी बाई के सौजन्य से नरेंद्र नाथ अवस्थी द्वारा नयनाभिराम मूर्ति स्थापित कराई गई थी। हालांकि बीते सालों में यह प्रतिमा भी खंडित हो गई। उसके बाद इसके बाद अष्टभुजाधारी सिंह वाहिनी माता के साथ माता सरस्वती और लक्ष्मी माता जाता है कि टिकिटोरिया माता के सामने कही गई हर मनोकामना पूरी होती है।
कहा की विधि विधान के साथ प्राण प्रतिष्ठा की गई।
ऐसा बताया जाता है कि सालों पहले यह जगह वीरान थी। पर्वत शिखर तक पहुंचने के लिए किसी भी प्रकार की सीढ़ियां नहीं थीं। करीब 20 साल पहले टिकिटोरिया जीर्णोद्धार समिति का गठन किया गया, जिसके बाद इस मंदिर का जीर्णोद्धार करके पर्यटन के रूप में स्थापित किया गया है। टिकिटोरिया माता मंदिर के सामने शिव परिवार मंदिर स्थापित किया गया है तथा यह एक गुफा बनाई गई है जिसमें कि राम भगवान का परिवार एवं हनुमान जी को स्थापित किया गया है एवं मंदिर के पश्चिम पिछले द्वार से जाने पर वहाँ भैरवनाथ जी विराजमान हैं।
वर्तमान में टिकिटोरिया माता के मंदिर तक पहुँचने के लिए लगभग 250 सीढ़ियाँ बनाई गई हैं, जो कि हमें दर्शन करने हेतु सुविधा उपलब्ध कराती हैं। इस मंदिर का जीर्णोद्धार उन भक्तों के द्वारा कराया गया है, जिनकी मनोकामना माता ने पूर्ण की है एवं उनके द्वारा जो दान दिया गया, उससे इस मंदिर का जीर्णोद्धार कराया गया है। टिकिटोरिया माता का स्थान एक बहुत ही पवित्र एवं सुंदर स्थान है तथा प्राकृतिक दृष्टि से यहाँ पर बहुत रमणीय एवं सुंदरतम दृश्य दिखाई देते हैं। सिंहवाहिनी माता सबकी मनोकामना पूर्ण करने वाली हैं एवं इनके दर्शनों का लाभ लेने के लिए आज हम यहाँ आए थे। इनके दर्शनों का लाभ प्राप्त करने के पश्चात अब हम पुनः प्रस्थान करते हैं। आप सब भी अगर माता का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो चैत्र नवरात्रि में यहाँ पर अवश्य पधारें एवं माता का आशीर्वाद प्राप्त करें। बोलिए जय सिंह वाहिनी माता।